हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत स्वागत है मेरे चैनल पे। मेरा नाम है Priyanka. आज मैं उसी टॉपिक को कंटिन्यू करूंगी जो हम मैंने कुछ दिन पहले शूट किया था बच्चों को कोडिंग सिखाने के बारे में। तो आज मैं जिस ग्रेड को कंटिन्यू करूंगी वो ग्रेड होंगे ग्रेड वन और ग्रेड टू। इन बच्चों के लिए जो सबसे ईजी सॉफ्टवेयर होता है वो है scratch programming. Scratch programming आप अपने mobile में कैसे डाउनलोड कर सकते हैं या laptop में कौन सा सॉफ्टवेयर चाहिए होगा, उस पर ये पूरा वीडियो बनाया गया है। तो मैं कोशिश करूंगी कि आपको आसान तरीके से मैं समझा पाऊँ कि आप इस एप्लीकेशन को कैसे डाउनलोड कर पाएंगे या laptop पे अगर बच्चा काम कर रहा है तो सॉफ्टवेयर वो कैसे डाउनलोड कर पाएगा। ये बहुत इजी स्टेप्स होने वाले हैं। अगर आप चाहते हैं आपके बच्चे आसानी से कोडिंग करना घर बैठे सीख पाएँ और वो भी एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट, एकदम मुफ्त में, तो बने रहिए मेरे वीडियो में एंड तक।
अगर आपका बच्चा laptop में प्रोग्रामिंग करने वाला है तो आप गूगल पे टाइप करेंगे Scratch डाउनलोड। जब आप टाइप करेंगे तो आपकी स्क्रीन पे इस तरह का विंडो ओपन हो जाएगा। इस तरह के ओपन विंडो में थर्ड वाला जो ऑप्शन होगा आपको उस पर सेलेक्ट करना है और वहीं पे आपको डाउनलोड लिंक मिल पाएगी। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपको Scratch की वेबसाइट पे रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा। Scratch 1.4 जो वर्जन है ये आपको डाउनलोड करना है। जब आप उसको नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको ऑप्शंस मिलेंगे जो आप टाइप्स ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम के हिसाब से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपका laptop एप्पल एप्पल कंपनी का है तो आप मैक ओ एक्स वाला वर्जन डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप विंडोज़ पे काम करते हैं तो आप विंडोज़ वाला डाउनलोड कर सकते हैं। मेरे laptop में विंडोज़ इंस्टॉल्ड है तो इसलिए मैंने विंडोज़ वाला एप्लीकेशन डाउनलोड कर लिया है। डाउनलोड हो जाने पर आपको उसको रन करना है और अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल कर देना है। इंस्टॉलेशन के बाद आपको प्रोग्राम कुछ इस तरीके से दिखाई देगा जब आप उसको ओपन करेंगे। ये मोस्ट ये प्रेफरेबली ग्रेड वन एंड टू के लिए बनाया गया बनाया गया है। इसका जो इंटरफेस है काफ़ी इजी रखा गया है। Drag and drop of coding programming है इसमें, जो बच्चे इजीली कर पाते हैं। तो फ्रेंड्स, laptop में डाउनलोड करना हमने सीख लिया है। अब बात करते हैं हम मोबाइल्स में कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो उसके लिए दोस्तों आपको अपना ओपन करना है प्ले स्टोर, और प्ले स्टोर में ओपन करने के बाद आपको सर्च फॉर ऐप में टाइप करना होगा Scratch.
जब आप Scratch टाइप करेंगे तो scratch for M R T करके ऑप्शन दिख रहा है आपको, जो थर्ड वाले नंबर पे है, आपको वो क्लिक करना है और अपने mobile में इंस्टॉल कर लेना है। जब आप इंस्टॉल करके ओपन करेंगे तो वो भी कुछ इस तरीके से दिखाई देगा।
तो देखा दोस्तों आपने कितना आसान है ये सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना। अब इसको यूज़ कैसे करना है और बच्चे कोडिंग स्टार्ट कैसे कर सकते हैं, उसके लिए मेरा नेक्स्ट वीडियो आने वाला है, जल्द ही मैं अपलोड कर दूंगी। तो उसके लिए अगर आपको नोटिफिकेशन चाहिए, अलर्ट चाहिए, तो उसके लिए आपको मेरा चैनल सब्सक्राइब करना होगा और साथ में बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करना होगा। तो जैसे ही मेरा कोडिंग का नेक्स्ट वीडियो अपलोड होता है आपको तुरंत उसका नोटिफिकेशन आएगा और उसके साथ ही आपके बच्चे कोडिंग का क्लास वन स्टार्ट कर पाएंगे। Thank you, thanks for watching.